नमस्कार, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल LungSukh में। LungSukh because every breath matters. मैं आपका दोस्त DrAnkush स्वागत करता हूं आपका एक और नए वीडियो में। और आज के वीडियो में हम बात करेंगे Pulmonary Rehabilitation के बारे में। Pulmonary Rehabilitation से हमारा मतलब क्या है, पहले हमें वो जानना ज़रूरी है। और एक तरह का रिहैबिलिटेशन एक्सरसाइजेस भी मैं आपको सिखाऊंगा आज के वीडियो में। रिहैबिलिटेशन से हमारा मतलब है कि सांस वाले मरीज़ों के लिए जिनके भी लंग्स के ऊपर किसी भी तरह का असर है, हम उन्हें अलग-अलग तरह की जब मेडिसिन्स एडवाइस करते हैं, उसके साथ-साथ किसी तरह की हम उन्हें ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस और लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन भी एडवाइस करते हैं। ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस और लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से होता क्या है कि उनके लंग्स के ऊपर हेल्दी असर पड़ता है, ताकि उनके लंग्स की ब्रीदिंग कैपेसिटी इंक्रीज करी जा सके। अंदर की बीमारी उतनी ही रहती है जो कि हम मेडिसिन से कंट्रोल कर रहे हैं क्रॉनिक लंग डिजीजेस के अंदर, लेकिन उसके साथ-साथ अलग-अलग तरह की एक्सरसाइजेस से physical, mental, strength training exercises, lungs की हम कैपेसिटी बिल्डिंग कर सकते हैं, जिससे कि patient को कम से कम सिम्टम्स अनुभव हों। और रिसर्च में ये पाया गया है कि जितना फ़ायदा एक patient को मेडिसिन्स लेने से होता है, उतना ही फ़ायदा काफ़ी हद तक उसे रिहैबिलिटेशन की एक्सरसाइजेस से भी होगा, अगर वो लगातार एक्सरसाइज प्लान जो कि उन्हें दिया, दिया जाता है एक रिहैबिलिटेशन प्लान के अंतर्गत, उससे होता है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक तरह के रिहैबिलिटेशन एक्सरसाइज के बारे में जो कि बहुत ही ईजी है करने के लिए, बहुत ही ईजिली उसका इंस्ट्रूमेंट भी आपको अवेलेबल हो जाएगा किसी भी नज़दीकी मेडिकल शॉप से, और बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव भी है। शायद आपने अभी तक देखा भी होगा, लेकिन उसको करने का सही तरीका, उसको करने की सही विधि आपको पता होनी चाहिए। इस तरह का एक इंस्ट्रूमेंट आता है जिसके अंदर तीन बॉल्स होती हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और एक ये पाइप अटैच रहेगा जिससे कि हमें ब्रीदिंग एक्सरसाइज करनी है। इसको हम कहते हैं TriflowExercise या फिर IncentiveSpirometry. इसको करने का सही तरीका क्या है और कैसे करना चाहिए वो मैं बताने जा रहा हूँ, तो ये आपके पेशेंट्स के लिए और आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा। आ, मशीन को आपने होल्ड कर लिया है और ये ब्रीदिंग पाइप आपके मुंह के अंदर पकड़ा रहेगा और लंबा गहरा सांस अंदर खींचना है। और कोशिश करिएगा कि जैसे जब आप सांस खींचेंगे जो बॉल्स ऊपर उठती हैं आप उसे रोकने का कोशिश करिए। डिपेंड करता है कि आपके लंग्स में कितना इन्वॉल्वमेंट है, कितने परसेंट डिजीज़ है, उसके हिसाब से आप कितने बॉल्स उठा पा रहे हैं। बहुत बार पेशेंट्स, अ, एक ही बॉल उठा पाते हैं जब वो स्टार्ट करते हैं, लेकिन विद रेगुलर प्रैक्टिस जब वो लगातार करते रहेंगे ओवर स्पैन ऑफ एक महीना, दो महीने, तीन महीने से धीरे-धीरे बॉल्स और ज़्यादा उठने लगती हैं क्योंकि लंग्स की कैपेसिटी डेवलप हो रही है। मैं आपको करके दिखा रहा हूँ।
तो जैसा कि आपने देखा, जब मैं बॉल्स खींच रहा हूँ तो एफर्ट लगता है उसको खींचने में, और जब मैं सांस अंदर खींचता हूँ तो लंग्स एक्सपैंड होंगे ऑब्वियसली। और ये बॉल्स एक एक करके ऊपर उठते हैं। हमारे लंग्स हेल्दी हैं तो हम तीनों बॉल्स उठा पाएंगे, और उसको उठाने के बाद रोकने का कोशिश करना है, ऊपर रोकने का कोशिश करना है। ट्राई टू होल्ड, वो बॉल्स को ऊपर रोकने का कोशिश करिए। जिस तरह ये अंदर सांस खींचने वाली एक्सरसाइज, अंदर सांस खींचने की प्रक्रिया कम से कम भी आपको पाँच मिनट तक करनी है। इसके बाद जो कि एक कॉमन स्टेप लोग मिस कर देते हैं, जो कि यूजुअली मिस हो जाता है, आपको क्या करना है, सेकेंड स्टेप, फर्स्ट स्टेप हमने किया सांस अंदर खींचने का। जो सेकेंड स्टेप बहुत ज़रूरी है वो है सांस बाहर छोड़ने वाला भी एक्सरसाइज आपको करना है। तो इसके लिए बहुत ही साधारण सा इस मशीन को उल्टा करिए, इस मशीन को आप उल्टा करेंगे और अब आप जो एक्सरसाइज करेंगे वो सांस बाहर छोड़ने का करेंगे। अक्सर सांस बाहर छोड़ने में मरीजों को और ज़्यादा तकलीफ होती है, तो मैं डेमोन्स्ट्रेट कर दे रहा हूँ। तो इस तरह से आपको सांस बाहर छोड़ने वाला एक्सरसाइज भी करना है। दोनों ही एक्सरसाइजेस का, सांस अंदर खींचने वाला और सांस बाहर छोड़ने वाला, दोनों की अपनी इंपॉर्टेंस होती है। तो किसी भी एक स्टेप को मिस ना करें। पाँच मिनट पहले मशीन को सीधा रखते हुए सांस अंदर खींचने वाला एक्सरसाइज करें, फिर उसके बाद पाँच मिनट के लिए सांस बाहर छोड़ने वाला एक्सरसाइज करें। यूजुअली ये एक्सरसाइज दिन में आपको तीन से चार बार करनी चाहिए। अगर दो बार भी अगर आप कर पाते हैं, इफेक्टिवली करते हैं, तो भी आपको लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा बेनिफिट देखने को मिलेगा। इस साधारण सी एक्सरसाइज से लंग्स के ऊपर बहुत ही हेल्दी असर पड़ता है, लंग्स की ब्रीदिंग कैपेसिटी बहुत बढ़ जाती है, जो कि लगातार करने से आपको आ, महसूस होने लगेगी। ये थी एक तरह की एक्सरसाइज Pulmonary Rehabilitation की, जिसका नाम है IncentiveSpirometry और Triflow Exercises। आगे की वीडियोस में हम और तरह की एक्सरसाइजेस भी आपके साथ शेयर करेंगे, तो बने रहिए हमारे चैनल LungSukh के साथ। LungSukh because every breath matters. मैं आपका दोस्त DrAnkush। आज के वीडियो के लिए इतना ही। फिर मिलूंगा आपसे जल्दी ही एक और अगले नए वीडियो में, जहां हम और किसी लंग्स की बीमारी के बारे में और जानकारी प्राप्त करेंगे। चैनल को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। Thank you so much.